सो, दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ओप्पो के A5 2020 के बारे में। फ्यूचर में ऐसे कौन से जो बड़े अपडेट्स हैं जो कि देखने को मिलने वाले हैं आपको इसी Oppo A5 2020 के अंदर। और मेरे पास भी काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि सैसन तुम ये बताओ कि जो ओप्पो का जो A5 smartphone है इसको फ्यूचर में ऐसे कौन से जो बड़े अपडेट्स हैं जैसे कि ColorOS 11 with Android 11 का जो ऑफिशियल अपडेट है वो इसी स्मार्टफोन में देखने को मिलने वाला है कि नहीं, और मिलेगा तो कौन सी डेट को मिलने वाला है, इसकी रिलीज डेट के बारे में बताओ। और ओप्पो की ओर से एक जो बीटा अपडेट है वो भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा इसी स्मार्टफोन के अंदर, तो उसकी भी जो रिलीज डेट है वो भी आप बताओ। सो दोस्तों आज की वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे और बात करेंगे इसकी रिलीज डेट के बारे में। सो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी जरूर से प्रेस कर लेना, क्योंकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब ये स्मार्टफोन रिलीज हुआ था, लॉन्च हुआ था और आप लोगों ने जब इस स्मार्टफोन को ख़रीदा था तो आपको इसमें प्री इंस्टॉल एंड्रॉइड 9 पाई का जो अपडेट है वो आपको इसमें प्री इंस्टॉल देखने को मिला था विथ ColorOS 6.0.1 के साथ में। और और ओप्पो की एक ऐसी पॉलिसी कि ओप्पो के जितने भी जो स्मार्टफोन है ओप्पो उनको टू ईयर्स के दो बड़े जो मेजर OS अपडेट है वो यहाँ पे उनको प्रोवाइड कराता है। एंड्रॉइड 9 पाई का जो अपडेट है वो इसमें आपको प्री इंस्टॉल देखने को मिला था। सो दोस्तों ओप्पो की ओर से जो ऑफिशियल लिस्ट है वो भी यहाँ पे लॉन्च हो चुकी है कि कौन कौन से ऐसे स्मार्टफोन है जिनको कि ColorOS 11 with Android 11 का जो ऑफिशियल अपडेट है वो देखने को मिलने वाला है। और उस लिस्ट में ओप्पो का जो A5 2020 है इसका जो नेम है वो वहाँ पे मेंशन है। सो यहाँ पे टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, इसको जो अपडेट है वो श्योरली देखने को मिलने वाला है। और आगे मैं आपको इसकी रिलीज डेट के बारे में भी बता दूंगा कि आपको जो अपडेट है वो कब देखने को मिलने वाला है। और उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोगों ने मेरी वो वाली वीडियो नहीं देखी है, ऊपर आई बटन में प्रेस करके देख सकते हो ColorOS 11 के अंदर आपको कौन से अमेजिंग डिफरेंट यूनिक फीचर्स हैं जो कि देखने को मिलने वाले इसी Oppo A5 2020 के अंदर। अगर आप लोगों को पता नहीं है कौन कौन से फीचर्स आपको मिलने वाले ColorOS 11 के अंदर, तो मेरी वो वाली वीडियो देखना ना भूलना। ओप्पो ने इस बार कस्टमाइजेशन के ऊपर बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया गया है, जैसे कि वाईफाई, मोबाइल डाटा और ब्लूटूथ जैसे जो आइकन्स होते हैं नोटिफिकेशन बार में, उसके जो कलर्स हैं वो भी आप लोग सेट कर सकते हो, ब्लू, रेड, वाइट, पर्पल, कैसे भी आप लोग अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। सो दोस्तों वो वीडियो देखना ना भूलना, बहुत ही अच्छी वीडियो है, रिस्पॉन्स भी उसका काफ़ी अच्छा मिल रहा है। और अब बात कर लेते हैं इसके बीटा अपडेट के बारे में। इसको एक जो बीटा अपडेट है वो देखने को मिलने वाला है सेकंड क्वार्टर 2021 के अंदर। ये ओप्पो की ओर से जो ऑफिशियल अनाउंसमेंट है वो की गई है कि Oppo A5 2020 smartphone है, इसको सेकंड क्वार्टर 2021 के अंदर जो अपडेट है, बीटा अपडेट है, वो श्योरली देखने को मिलने वाला है। लेकिन ओप्पो की ओर से ये आज तक अभी तक कंफर्म नहीं किया गया है कि सेकंड क्वार्टर में कौन से मंथ में देखने को मिलने वाला है, जैसे कि अप्रैल, मई, जून, ये जो थ्री मंथ है इसके अंदर जो अपडेट है वो आपको कब देखने को मिलने वाला है।
और जो उसका जो ऑफिशियल अपडेट है उससे पहले तो आपको जो बीटा अपडेट है वो प्रोवाइड किया जाएगा ओप्पो की ओर से सेकंड क्वार्टर के अंदर, और जो ऑफिशियल अपडेट है वो भी आप लोगों को सेकंड क्वार्टर के अंदर ही देखने को मिलने वाला है। सो दोस्तों ये एक बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि आपको जो अपडेट है वो थ्री मंथ के अंदर देखने को मिल जाएंगे दोनों बड़े अपडेट, तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है। और फ्यूचर में ओप्पो की ओर से कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट होगी Oppo A5 2020 के अंदर तो आप लोगों को सबसे पहले मैं वीडियो बना के इन्फॉर्म कर दूंगा। और अगेन दोस्तों अगर आप लोगों ने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन को भी ज़रूर से प्रेस कर लेना, क्योंकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ Oppo A5 2020 की तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। और आप लोगों को अगर अभी भी कुछ डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। पर्सनली अगर कुछ बात करनी हो फ़ोन से रिलेटेड तो आप लोगों को मेरे इंस्टाग्राम की आईडी पे मिल जाएगी, आप लोग वहाँ से पर्सनली बात कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।